तो दोस्तों WWE के स्क्रिप्टेड होने की वजह से सम यूट्यूबर्स कुछ इस तरह की वीडियोस को स्लो मोशन में चलाकर दिखाते हैं और कहते हैं, अरे, इसे तो लगी नहीं, इन रेसलर्स में कोई टैलेंट नहीं होता और WWE हम सबको बेवकूफ़ बना रही है। तो मैं उन्हें बता दूं हाँ कि WWE में ये सब पहले से डिसाइड होता है कौन जीतेगा और कौन हारेगा और रेसलर्स कुछ मूव्स को इस तरह भी परफॉर्म करते हैं जिससे उनके अपोनेंट को कम से कम चोट लगे। लेकिन इसके बावजूद भी ये काफी हद तक रियल और खतरनाक होता है, जिसमें कई सारे रेसलर्स को अपने मैच के दौरान कई सारे भयानक और गंभीर तरह की चोटें भी लगती हैं, जिनमें कई रेसलर अपने मैच को क्विट कर देते हैं और कुछ रेसलर उन्हीं चोटों के साथ फाइट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे रेसलर्स की जिन्होंने इंजर्ड होने के बाद भी मैच रेसल किया है। तो इस वीडियो में आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा, इसलिए इसे लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one, John Cena. 16 time world champion John Cena यूं तो अपने रेसलिंग करियर में कई बार इंजर्ड हो चुके हैं और उनकी टोटल सारी इंजरीज को काउंट कर पाना भी काफी मुश्किल है। लेकिन अगर हम बात करें उनकी कुछ मेजर इंजरीज के बारे में, तो 2015 के मंडे नाइट रॉ के एक एपिसोड में जब वो सेथ रॉलिंस का सामना कर रहे होते हैं, तो इस मैच में एक मोमेंट पर रॉलिंस का घुटना सीना की नाक पर काफी जोर से लगता है, जिसके बाद उनकी नाक टूट जाती है और उससे काफी ब्लड भी आ रहा होता है। लेकिन इसके बावजूद भी वो मैच कंटिन्यू रखते हैं और रॉलिंस को हराकर अपना टाइटल रिटेन करते हैं। और समर स्लैम 2013 में तो उन्होंने अपनी एल्बो सर्जरी को पोस्टपोन करवा के डेनियल ब्रायन के साथ एक काफी लंबा और जोरदार मैच दिया था। Number two, codyrhodes. WWE में 2022 में सेथ रॉलिंस और कोडी रोड्स के बीच एक काफी इंटेंस राइवरी चली थी, जिसमें Hell in the Cell pay per view में इन दोनों के बीच एक मैच होना था। लेकिन इस मैच से पहले एक ब्रॉल के दौरान कोडी के चेस्ट की मसल काफी बुरी तरीके से टीयर हो गई, जिसके बाद डॉक्टर्स ने उन्हें इसकी सर्जरी कराने की सलाह दी और WWE ने भी उनसे कह दिया था अब उन्हें इस मैच में कम्पीट करने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन codyrhodes नहीं माने और उन्होंने अपने इसी पैक टीयर के साथ इस मैच में रेसल किया और ये मैच काफी ब्रूटल और कमाल का था। Number three, Mick Foley. Mick Foley WWE में अपनी हार्डकोर रेसलिंग के लिए जाने जाते हैं, जिन्होंने कई बार रेसलिंग के लिए अपनी जान तक दांव पे लगा दी है और लगभग इनके सारे ही मैच काफी खतरनाक और रिस्क से भरे होते हैं, जिनमें से इनके करियर का सबसे ज्यादा खतरनाक मैच 1998 का hell in the cell match बना और इस मैच में उन्होंने अंडरटेकर से मार खाने की सारी हदें पार कर दी थी। इस मैच में अंडरटेकर ने मिक फोली को दो बार हेल इन the cell के ऊपर से नीचे फेंक दिया था और इतनी ऊपर से दो बार गिरने की वजह से उनकी कई सारी पसलियां टूट गई थी और उनके कुछ दांत टूट के मुंह से बाहर आ गए थे और कुछ उनके पेट में भी चले गए थे। लेकिन इसके बाद भी उन्होंने मैच को कंप्लीट किया और अपनी परफॉर्मेंस से सभी फैंस को हैरान कर दिया। तो दोस्तों ये वीडियो बस यहीं तक थी। ये वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।